Hey everyone, how are you all? Welcome to our channel sunil Kumar creative hairstylist. I am Sunil और आज आप लोगों को बताने जा रहे हैं peacock braid hairstyle. जी हाँ, लास्ट वीडियो हमने अपलोड करी थी peacock bun hairstyle, तो आप लोगों ने बोला सर इसका ब्रेड वर्जन भी आप ज़रूर अपलोड करें जो कि आजकल काफ़ी लाइक ट्रेंडिंग में है और वायरल हो रहा है। सो हमें भी इसको अपने क्लाइंट्स के ऊपर बनाना है, तो ज़रूर प्लीज़ आप हमें गाइड करें। सो चलिए दोस्तों देख लेते हैं पीकॉक ब्रेड कैसे बनाना है और कैसे आपने इसके लिए सेक्शनिंग लेनी है। ध्यान रखिएगा वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखने हैं और it's going to very very easy definitely, और आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा और जल्दी से आप अपने क्लाइंट्स पे भी इसको बना पाएंगे। सो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कैसे इसने होना है। सो सबसे पहले मैं आप लोगों को सेक्शनिंग बता रहा हूँ कैसे आपने सेक्शनिंग लेना है इसके लिए। तो मैं कैमरे को थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो ओके गाइस, सेक्शनिंग कैसे निकालनी है आपने, मैं पहले आप लोगों को सेक्शनिंग बता देता हूँ। So this is the sectioning basically for this hairstyle. Front के लिए हमने जो है एवरेजन साढ़े तीन से चार फिंगर आपने छोड़ना है इन मैनिक्यून पे। क्लाइंट पे आप फोर टू फाइव फिंगर ले सकते हैं बिकॉज ऑफ डेंसिटी थोड़ा कम होता है। तो अभी हमने अकॉर्डिंग टू मैनिक्यून हमने छोड़ा है थ्री फिंगर अराउंड। तो आप क्लाइंट के ऊपर चार से पाँच मान के चलो आपने फ्रंट के लिए छोड़ लेना है सेक्शन, जो कि आपने ईयर के टॉप पॉइंट से लिया है और ठीक हमने ईयर के दूसरे टॉप पॉइंट तक हमने इसको ड्रॉ किया है। तो ये फ्रंट वेरिएशन का लिए हमने छोड़ दिया। इसके बाद आपने ये पफ के लिए, क्राउन पफ के लिए, लाइंस के लिए ये ईयर टॉप पॉइंट से चार फिंगर ऊपर आना है यहाँ, और यहाँ से आपने ठीक कर्व लेना है सी टाइप ऑफ सेक्शन ठीक दूसरी पॉइंट तक। ये भी आपका ईयर पॉइंट से टॉप पॉइंट से ठीक चार फिंगर ऊपर। तो ये आपका सी सेक्शन हो गया पफ के लिए। फ्रंट वेरिएशन के लिए चार से साढ़े चार, चार से पाँच आप क्लाइंट के बीच में ले सकते हैं। मैनिक्यून पे तीन फिंगर इनफ रहेगा। नाउ बैक पॉइंट पे देखिए आप, ये जो आपके साइड के सेक्शन बचे हुए इनको छोड़ देना है और ठीक मिडिल पॉइंट पे मान लो ये सेंटर प्रोफाइल पार्टिंग है, तो सेंटर प्रोफाइल पार्टिंग से दो फिंगर इधर और दो फिंगर इधर वर्टिकल सेक्शन लेना है आपने और इस पे हम बेस तैयार करेंगे। सो, इसको हम बैक कॉम करने वाले हैं तीन से चार सेक्शन में और साथ साथ में हम डोनट को भी लगाएंगे ताकि आप उसमें थोड़ा हैवी बेस या हैवी लुक आप दिखा पाएँ। क्लाइंट अगर बैक कॉम के लिए मना करता है तो आप बेस थोड़ा एक्स्ट्रा लगाएंगे उस चीज़ के लिए, और नहीं तो बेहतर है कि आप क्लाइंट के हेयर का बैक कॉम करके बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट आपको मिलेंगे। फिर भी मैं आप लोगों को डोनट के साथ बता रहा हूँ कि कैसे आपने डोनट लगाना है, क्योंकि आप लोग कहते हैं सर इतना बैक कॉम क्लाइंट नहीं कराता है। सो, सबसे पहले क्या करना है, देखो हमने सबसे लोवेस्ट पॉइंट से एक सेक्शन लिया है और दो सेक्शन हमारे ऊपर भी निकलने वाले हैं। तो पहले आपने इस पे बैक कॉम करना है, बेस बनाना है। तो स्टेप वन में हम बना रहे हैं फर्स्ट बेस, ठीक है। सो रिमेनिंग हेयर को सिक्योर्ड कर लें। So will start the back comb from here. So यहाँ से आपने बैक कॉम करना है, थोड़ा स्ट्रॉन्ग बैक कॉम करेंगे आप। सो वन टू थ्री फोर, थोड़ा स्ट्रॉन्ग बैक कॉम करना है, बेस के लिए कर रहे हैं हम ये। और टेल पॉइंट को थोड़ा छोड़ दें। या नेक्स्ट सेक्शन जब आएगा उस पर आप कर सकते हैं, इसको आप पूरा बेस बना सकते हैं। थोड़ा आपने स्प्रेड करना है। चलिए इसको हम पूरा कर लेते हैं। अप सेक्शन के ऊपर आपने बेस तैयार कर लेना है, सॉरी थोड़ा सा एजेस पॉइंट पे छोड़ देना है। तो पहला सेक्शन लिया हमने, उसको पूरा ही बैक कॉम किया, स्प्रेड करना है, जितनी चौड़ाई आपको चाहिए इसमें उतना आपने इसको ब्रॉड करना है और साथ साथ में हम होल्ड स्प्रे भी कर देंगे। जो छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर हैं कॉर्नर टू कॉर्नर रखें उसको, और एजेस पॉइंट पे जो छोटे छोटे हेयर हैं इनको भी रिवर्स करके चाहे यहीं पे पीछे आपने छुपा देना है। सो ये पहला सेक्शन था जो हमने बेस के लिए तैयार किया बैक कॉम करके, और एजिस पॉइंट पे ये हम इनविजिबल पिन लगा रहे हैं। ये बहुत लाइट वेट होती हैं और मालूम भी नहीं चलता इनका कि कहाँ आपने लगा दी है। सो बस ये एजिस पॉइंट पे लगा रहे हैं हम। नेक्स्ट सेक्शन लेने वाले हैं, उसको भी हम बैक कॉम करने वाले हैं। तो सेम सेक्शन हम दूसरे सेक्शन में भी हम सेम करने वाले हैं, सेम वे सेम टेक्निक। मैं थोड़ा कैमरे को और जूम कर लेता हूँ, आपको अच्छे से दिखाई देगा। So right now we are just taking second section. अब हम सेकेंड सेक्शन ले रहे हैं, सेम इसको भी आपने बैक कॉम करना है और ठीक इसके ऊपर प्ले करना है। सो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे आपने बैक कॉम करना है। जस्ट स्टेप आप बैक कॉम करें और यहाँ पे एजिस पॉइंट पे हमने इसको स्ट्रेट छोड़ दिया है। यहाँ पे आप पेटल्स बनाएंगे, पिकॉक पेटल्स, स्प्रेडिंग करनी है और यहाँ पे हम इसको प्ले करने वाले हैं जस्ट एजिस पॉइंट पे ही, बाकी सभी पे आपने स्प्रे कर देना है। सो ये दूसरा सेक्शन था जो कि हमने स्प्रेड किया और इसको भी आप जस्ट प्ले करें। एजिस पॉइंट छोड़ दिया है हमने स्प्रेडिंग के लिए। अब आपने ठीक, अगर आपको ये कम लगता है एजिस पॉइंट का हेयर तो आप नीचे वाले सेक्शन से इसमें एड ऑन कर सकते हैं। इतना इनफ है एजिस पॉइंट पे दिखाने के लिए। चेक कर लें आप एजिस पॉइंट पे, यहाँ पे जो आपने पहली पेटल्स प्रेजेंट करनी है, सो यहाँ से हम कुछ इस तरीके से इसको प्रेजेंट करने वाले हैं बेसिकली, जो कि पहली पहली आपकी पीकॉक पेटल रहेगी सबसे एजिस पॉइंट पे। So just spread this petal, ये यहाँ पे आप इसको लॉक करके यहाँ पे कुछ इस तरीके से प्रेजेंट करने वाले हो। सो, चलिए अभी नेक्स्ट सेक्शन लेते हैं। इसको भी आपने बैक कॉम करना है। एक्स्ट्रा बाउंस के लिए हमने बोला आप डोनट लगा लेंगे। So right now we are just putting the donut. आप डोनट को कट करके, ये हमने कुछ कट पीसेस रखे हैं ऐसे, तो आप इनको लगा सकते हैं यहीं पे। सो, जितना भी लंबाई का आपने बेस लगाना, माना ये लेंथी है तो इसको डबल फोल्ड कर लें आप और इसको ठीक यहीं पे लगा देना है ऊपर। सो ये थोड़ा हैवीनेस के लिए हम कर रहे हैं ताकि थोड़ा सा ये आपको बाउंस अच्छा मिले और जो भी लॉकिंग आप करें तो इसके ऊपर अच्छे से वो लॉक हो जाएगा। सो ये हमने बेस लगा दिया है फ़िलहाल, और जो नीचे बैक कॉम करी है उसके साथ में ही हम इसको होल्ड कर रहे हैं, ग्रिप में ले रहे हैं। सो बॉब पिन लगाए आपने, जस्ट दैट्स इट, और नीचे वाले हेयर के साथ इसको अटैच कर लें। सो कॉर्नर से भी चाहे बॉब पिन लगाएं या यू पिन लगाएं, ऐसे आप इसको लॉक कर लें इनसाइड अंदर की तरफ, और it should be in centre point, ध्यान रहे। कॉर्नर पॉइंट से भी, यहाँ से भी लिया आपने, ये हम यू पिन लगा रहे हैं अभी डाउनवर्ड, नीचे की तरफ लगा दें इसको। इनविजिबल पिन भी आप लगा सकते हैं, ये छोटी छोटी फाइन पिन आती हैं ऐसे, सो इनको भी आप लगा सकते हैं यहाँ पे कॉर्नर टू कॉर्नर, इसको जस्ट लॉकिंग करने के लिए। और नीचे चलेंगे, बेस को थोड़ा हमने ऊपर तक ही रखना है बिकॉज कई बार अगर आप बहुत नीचे तक कवरेज या हेयर नहीं आ पाएंगे तो नीचे थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो ध्यान रहे बेस को बिल्कुल बहुत एजिस नीचे नीचे पॉइंट तक नहीं लगाना है। चेक कर लेना आपके पास पूरी लेंथ है कितनी। ये यहाँ से भी हमने इनविजिबल पिन लगा लेनी है। नाउ सो पहला लीफ आपने तैयार करना है। अभी पहले हम इसको कवरेज भी करेंगे टॉप सेक्शन से। सो अभी ऊपर वाला सेक्शन भी आने वाला है, उससे भी आपने इसको, ये जो हमने बेस लगाया है इसको कवर करना है। यस, उसका भी सेक्शन हम इसमें जोड़ने वाले हैं, इसको कवर करने वाले हैं। सो इस सेक्शन को आपने बैक कॉम करना है और जो बेस आपने लगाया है, अगर ये ब्लैक कलर का हुआ तो आप इसको कवर कर लेंगे इस सेक्शन से। So will do back comb again, one two three four, same back comb किया आपने, इसको अच्छे से आपने बैक कॉम करना है। एजिस पॉइंट पे थोड़ा सा हम हेयर बचा के चलेंगे, इसके साथ में मिक्स कर सकते हैं आप, और ये लास्ट वाली लीफ आप बना सकते हैं बस। सो इसको भी आपने फैला देना है, स्प्रेड करेंगे इसको, और जो बेस हमने लगाया है उसको आप कवर कर देंगे। इस हेयर से हमने उसको ढक देना है, कवर कर लेना है। तो इससे क्या होगा, सेम शेडिंग का हेयर आपको मिल जाएगा। सो ऐसे आप बैक कॉम करें और ठीक इसको अगेन कॉर्नर टू कॉर्नर आपने इसको यू पिन से लॉक कर देना है नीचे वाले हेयर के साथ। तो ये कॉर्नर पे यू पिन लगा दें ऐसे, या आप बॉब पिन भी लगा सकते हैं, इनविजिबल पिन भी लगा सकते हैं। अभी हम फ़िलहाल यू पिन लगा रहे हैं। तो ऐसे डाउनवर्ड निकले ना, डाउनवर्ड लगाएंगे ऐसे तिरछे तो आपकी ये पिन्स जो हैं वो निकलेंगी नहीं। बाकी इन सभी हेयर को जो छोटे-छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर हैं इनको कंट्रोल करके रखें। बॉब पिन लगा दें, अच्छे से लॉक कर लें इनको ताकि ये बाद में साइड पॉइंट से विजिबल ना हो। वैसे तो हमने इसको पूरा ही कवर करना है, सो अच्छे से पहले लॉक कर लें। ये नाउ यहाँ से आप पहली पेटल बना सकते हैं। सो ये पहला सेक्शन है जिस पे आप पेटल तैयार करेंगे। इसको चाहे साइड पॉइंट पे आप एक यू पिन लें या इनविजिबल पिन लें, कॉर्नर पॉइंट से दिखा रहे हैं इसको, तो दोनों हेयर को यहाँ लाए हम, लॉक करें और इसको यहाँ से स्प्रेड करना है आपने। तो ये पहली पेटल है जो आप तैयार करेंगे लोवेस्ट पॉइंट पे। थोड़ा दूर से दिखा देता हूँ यहाँ पे, जो कि कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे प्रेजेंट करेंगे। ये सबसे पहली पेटल है आपकी, थोड़ा और ऊपर से, और बस आपने ब्रेड की आइसोमेट्री देखनी है सही से। आप इसको प्ले करेंगे, कॉम करें, कॉम करें, शाइन स्प्रे करें। सो ये हमने शाइन स्प्रे किया, इस पर कॉम करना है, देन आपने इसको स्प्रेड करना है। तो फैला दें इसको, स्प्रेड करना है, ओपन करना है स्लीव को। जितना लेंथी आपको पेटल चाहिए उतनी आप बना सकते हो, डिपेंड करता है आपके ऊपर, आपको आउटकम रिजल्ट कैसा चाहिए। ये सो ये पहली लीफ है, यस इट्स लुकिंग नाइस, ठीक है। आपको अच्छा लगे तो उसको तुरंत फिक्स कर दें। सो हमने स्प्रे लिया और इसको फिक्स कर दिया। सो होल्डिंग स्प्रे अभी हमने पी यूज़ किया, आप टाफ्ट भी यूज़ कर सकते हैं ये वाला। सो इससे भी ये फिक्स हो जाएगा। So just apply the hold spray, black one, Taft कोई भी हो आपके पास होल्ड स्प्रे जो कि उसको फिक्स कर सके। सो ये पहली पेटल आपने बनाई और इसको ठीक आप यू पिन से डायगनली लॉक कर दें। ज़रूरी नहीं कि यू पिन ही लगानी है, आपके पास इनविजिबल पिन भी हैं उनके भी आप लॉक कर सकते हो। ये इट्स लुकिंग नाइस। सो ये पहली पहली पेटल थी आपकी। बाकी सभी छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें और बेस में ही आपने छुपा देना है। सो ये पहली पेटल थी हमारी। यू पिन लगा दें इसको शेप तैयार करने के लिए, आपको कैसी इसकी आउटकम रिजल्ट चाहिए। थोड़ी देर होल्ड भी करें इसको, जैसा शेप आपको चाहिए। ये सबसे नीचे वाली पहली पेटल है जो हमने बनाई। Yes it's looking nice. So पहली पेटल यहाँ, देन इधर, फिर इधर। अब आपने दो पेटल और बनानी है, यहाँ पे और यहाँ पे। छोटे छोटे सेक्शन लेके बाकी जो सेक्शन बच रहे हैं इनको ऊपर ही ले जाएं और बेस में ही ऐसे डाउनवर्ड की तरफ आप यू पिन से भी लॉक कर सकते हैं। अभी तो आप ये छोटी छोटी इनविजिबल पिन का यूज़ करें, ये लॉक्ड होती हैं तो लॉक करके लगा सकते हैं। ऐसे ही बेस में आपने लॉक कर देना है, तो सारे सेक्शन आपके ऊपर मिलते चले जाएंगे, आप उसी में उनको छुपाते चले जाएं। नेक्स्ट सेक्शन, अभी पहले आपने नीचे वाले सेक्शंस यूज़ करने हैं। सो, सबसे पहले हम डाउन पॉइंट से सेक्शन ले रहे हैं। सो, नीचे से आपने सेक्शन लेने हैं डाउन पॉइंट से, सबसे लोवेस्ट पॉइंट से। और ये छोटे छोटे बाल जो हैं साइड पॉइंट से इनको चिपका दें अंदर की तरफ, बेस के साथ में अटैच कर लें ताकि ये बाद में विजिबल ना हो कॉर्नर टू कॉर्नर से। यहाँ से भी ये देखिए ये छोटे छोटे बाल हैं, इन सबको आपने अंदर ही फिक्स कर देना है। तो स्प्रे का यूज़ करें और कुछ पिंस आप लगा लें, जैसे you pins हैं, ऐसे लॉक करके भी आप लगा सकते हैं। That's it, दिखनी नहीं चाहिए पिंस, ये ख्याल रखिएगा आप। तो सभी छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को आपने अंदर ही सेटल कर देना है। तो ये आपका पहला सेक्शन। नाउ यहाँ से सबसे लोवेस्ट पॉइंट से देखो, ये कॉर्नर पे हमने बाल छोड़े थे यहाँ पे, और इस कॉर्नर से भी हमने बाल छोड़े हैं यहाँ से। सो, अब आपने सबसे डाउन पॉइंट से हेयर लेना है, पतले पतले सेक्शन। तो मैंने एक फाइन सेक्शन लिया, बाकी हेयर को मैंने ऊपर ही सिक्योर कर लेना है। पेटल आप ज़्यादा बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। और इसको ठीक आप थोड़ा सा स्प्रेडिंग करते हुए कॉर्नर पॉइंट पे ढकते हुए इसको कवर करते हुए यहाँ पे आएंगे आप, स्प्रे कर लें इसको, नीट एंड क्लीन कर लें। तो देखो हमने कॉर्नर से, ताकि ये कोने से या कॉर्नर पॉइंट से फ्रिजी ना लगे, स्प्रे कर लें, नीट एंड क्लीन करें इसको। और बेस को कवर करना है आपने, छुपाना है, थोड़ा फैला दें बेशक इसको। और फैलाते हुए हम यहाँ पे आए हैं इस पॉइंट पे, ठीक यहीं पे आपने इसको यू पिन से लॉक कर देना है। सो यहाँ पे आपने यू पिन लगानी है। प्लेसमेंट दें जैसे आपको पेटल्स को चाहिए वैसी प्लेसमेंट कहाँ पे देना है इसको, प्लेसमेंट डिसाइड करें और फिर पेटल बनाएंगे हम इस पॉइंट पे। सो अभी हम वहाँ से लाए बेस को ढकते हुए, कवर करते हुए। अब जब हम वहाँ से प्ले करेंगे तो इधर का ये सारा पार्ट भी कवर हो जाएगा। बस, तो ऐसे आप बेस को भी कवर करेंगे। नेक्स्ट फ्लैप ठीक यहाँ पे आपने प्रेजेंट करनी है। सो यहाँ से हमने इसको यू पिन से लॉक किया। नाउ कॉम करें इसको, शाइन स्प्रे कर लें इस पर थोड़ा शाइनिंग के लिए एंड फ्रिज कंट्रोल के लिए। नाउ जस्ट कॉम करें इसको और स्प्रेडिंग यहीं से आपने इसको धीरे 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 धीरे, देखो प्लेसमेंट कैसी चाहिए वहीं पे आपने पेटल्स को प्ले करना है। सो, आपको ऐसा चाहिए या थोड़ा ऊपर से प्रेजेंट करना है, इट्स डिपेंड ऑन यू. फैलाएं पेटल को, जितनी लंबी आपको पेटल चाहिए उतनी आप बना सकते हैं और जैसा आपको प्रेजेंट करना है चेक करें मिरर में या जैसी शेप आपको चाहिए। यस, इट्स लुकिंग नाइस। बस स्प्रे करें इसको, क्लीन करें तो पहली पेटल ये है, दूसरी पेटल ठीक हमने उसके ऊपर दिखाई, बट पहली पेटल को छुपाया नहीं है हमने, कनेक्ट किया है इसके साथ। और बाकी के रिमेनिंग हेयर, इसको यहीं पिन लगा दें, ये रिमेनिंग हेयर जो बचे हुए हेयर है इनको ऊपर लाएं और ऊपर ही आपने लॉक कर देना है। बेस डोनट आपने लगा ही रखा है स्पंज, तो उसमें आराम से ये लॉक हो जाएंगे। बाकी के सभी सेक्शन देखो हम ऊपर आए और यहीं पे आपने यू पिन लगा के लॉक कर देना है। सो ये पहला सेक्शन था, सॉरी दूसरा सेक्शन था तो जो हमने यहाँ पे प्ले किया। थर्ड सेक्शन आप फिर अदर साइड से लेंगे। सो एक सेक्शन वहाँ से लिया हमने और एक सेक्शन हम इस साइड से ले रहे हैं। सेम थिकनेस के सेक्शन हम दोनों साइड से उठा रहे हैं। ये हम बैक से स्टार्टअप कर रहे हैं तब ऐसा कंडीशन है। आप पहले front variation भी बना सकते हो एंड then आप बैक वेरिएशन तैयार कर सकते हैं। सो अभी हम बैक से स्टार्टअप कर रहे हैं ताकि हमें आइडिया रहे। आप फ्लैप को ओवरलैप भी कर सकते हैं, मीन्स एक लीफ के ऊपर दूसरी लीफ को भी आप दिखा सकते हैं। ओके, यहाँ से भी हमने सेम इसको कवर करना है, कॉर्नर पॉइंट को कवर करें, बेस को ढकना है और ठीक ऊपर आए आप, यहाँ पे यू पिन लगा दें, यहीं पे यू पिन लगाए हमने। नेक्स्ट यहाँ पे फ्लैप आ जाएगी हमारी, पिकॉक पेटल्स आप बना लेंगे। यहाँ से भी हमने लॉक किया। अब नेक्स्ट आपने यहाँ पे प्रेजेंट करनी है और साइड से इसको कवर करना है। सो देखो यू पिन हम कहाँ से, सेक्शन को हम कहाँ से कहाँ ला रहे हैं और पिन सारी छुपानी है आपने। सो ये सेक्शन हमें यहाँ से इस कॉर्नर से चाहिए। यू पिन फिर लगाएं, उसी हिसाब से आपने यू पिन को लगाना है और that's it. यहाँ से भी हम इसको स्प्रेड करेंगे। सो फिर अगेन शाइन स्प्रे करेंगे इसके ऊपर, शाइनिंग के लिए थोड़ा सा स्मूथ हो जाता है ये। एंड then यहीं से आपने इसको स्प्रेड करना है इस पॉइंट की तरफ। पेटल्स को फैलाएं, जैसी आपको प्रेजेंट करनी है पेटल्स को वैसे आप दिखाएं, इसको फैलाएं फैलाएं फैलाएं, जितनी पेटल्स दिखानी है। चेक इन मिरर, कैसी शेप चाहिए आपको, थोड़ी और डाउन होएगी ये पिकॉक आपकी पेटल, यस थोड़ा और उधर शेप देखें, हाँ शेप ज़रूर चेक करें, बैलेंस करें कैसे आपने कहाँ पे इसको देना है, तो उस हिसाब से आप प्रेजेंट कर सकते हैं। Yes, so right now I am just checking on display. और यहाँ पे आप यू पिन्स का यूज़ कर लें, यहाँ पे इसको थोड़ा आप प्लेस कर सकते हैं जगह इसको सेट करने के लिए कि आपको यहाँ पे होना है, तो जस्ट यू पिन से इसको सेटल कर लें। ये it's looking pretty, that's it. Hold spray करें और इसको फिक्स कर दें।
तो हमने स्प्रे किया, क्लीन किया इसको, दैट से थोड़ा और खींच दें और बाकी जो बचे हुए हेयर हैं इनको ऊपर ही लॉक कर देना है। ये दूसरा, इसको भी आपने, ये तीसरा सेक्शन था जो हमने लिया, इसको भी आपने बनाया। यस, इट्स लुकिंग प्रिटी। तो सबसे पहले एक पेटल दिखाए हमने, देन उसके बाद वन टू, बस ऐसे चलते चले जाएंगे। ऊपर जो है विड्थ बढ़ता चले जाएगा, बेस भी चौड़ा है तो आपने उसको पूरा कवर करना है। बाकी इन वाले ऊपर वाले हेयर को हमने यहीं रोल्ड अप करके यहीं छुपा देना है। सो फिर पहला ये था नीचे, फिर दूसरा, तीसरा, मीन्स पहले आपने सेकंड सेक्शन लेफ्ट, फिर राइट, फिर लेफ्ट पे आना है। तो फिर यहाँ से भी हम सेम चलेंगे, सेम सेक्शनिंग का यूज़ करेंगे। एक और सेक्शन लिया हमने, इसको भी प्ले करना है। दैट्स इट. और यहाँ पे ध्यान रखिए कॉर्नर पॉइंट से यहाँ पे आपने इसको कवर्ड करना है। तो पेटल को थोड़ा या बेस को थोड़ा श्रिंक्ड अप करें साइड कॉर्नर पॉइंट से, और पेटल को थोड़ा नीचे करें। ये आपने कवर करना है। यहाँ पे बार बार फिर कोई लेयर जो है वो कवरेज के लिए नहीं आएगी। बेशक आप पेटल को नीचे खींच दो और बेस को कवर कर लें। तो नीचे और कोई पेटल नहीं, ऊपर तो आपको फ्रंट के हेयर मिल जाएंगे, बट यहाँ पे आपको कोई हेयर नहीं मिलने वाले हैं बाद में। तो ये ख्याल रखें आप, दोनों तरफ आपने इसको अच्छे से कवर्ड करना है। सो हम पेटल को रिप्लेस कर रहे हैं जहाँ पे हमें चाहिए वहाँ पे कि आपको यहाँ पे होना है और बेस को कवर करना है। Yes, it's looking nice. So ये पहला सेक्शन था जो हमने अभी यहाँ पे प्ले किया। इसको भी थोड़ा हमें शार्पनेस चाहिए तो थोड़ा सा हमने यू पिन की मदद से इसको ऐसे दिखाया, बस। सो ये टेक्निक रहेगा आपको उसको बनाने का। नेक्स्ट सेक्शन यहाँ लेके आएंगे, अब इसकी बारी है और ठीक इसको हमें यहाँ प्रेजेंट करना है। सो पहले हमने यहाँ इसको ऊपर लॉक किया यहीं पे, और साइड पॉइंट पे देखो हम इसको बिल्कुल कवर अप करते हुए ला रहे हैं। सो जो you can cover the base also, हल्का सा ऐसे फैला के लेके आए तो साथ साथ में बेस भी आपका कॉर्नर पॉइंट से छुपता रहेगा और उसकी लुक भी अच्छी आएगी। दैट्स इट. और यहाँ पे लाने के बाद फिर आप इसको स्प्रेड करेंगे। सो हल्का सा अगेन शाइन स्प्रे। पेटल अगर आपको हैवी चाहिए तो आप आ, सेक्शन जो है वो हैवी ले सकते हैं। यहाँ इसको स्प्रेड करना है आपने, फिर कॉर्नर पे फैलाया इसको और इसको यहाँ पे प्रेजेंट करना है। पूरे बेस को आप कवर अप करेंगे, अंदर बेस नहीं दिखना चाहिए। यस, चेक करें कैसा लग रहा है ये। यस, लुकिंग प्रिटी। शेप देते रहें इसको, स्प्रे करें।
क्लीन करें और यहीं पे आपने इसको सेटल करना है। सो कहाँ पे चाहिए ये ज़रूर डिसाइड करें और फिर पिन लगाएं। सो ये हमने कुछ पिन लगा दी हैं ऐसे, दैट्स इट, डिस्टेंस में लगाई हैं। ध्यान रखिएगा फ्रिजी नहीं होना चाहिए। सो ये पेटल तैयार करिए आपने, that's it, it's looking nice. तो ये पेटल हमें यहीं पे चाहिए, साइड से भी चेक करो, yes I want like this. बस बाकी बचे हुए हेयर को भी आपने ऊपर लॉक कर देना है। सो ये ऊपर ले आए, बाकी के जो रिमेनिंग हेयर है यहाँ पे भी आपने पिन लगा दी। यस, सो ये आपकी साइड की पेटल जो हमने यहाँ पे तैयार करी। बाकी रिमेनिंग हेयर सबको ऊपर लाना है और यहीं पे ऊपर आप इसको फिक्स्ड अप कर दें। इसको भी कवर करेंगे आप बाद में, दूसरी फ्लैप आएगी जब हमारी उस साइड से। ये इट्स लुकिंग नाइस। सो अभी आपने इतना फोर पेटल बनाई हमने। नाउ यहाँ की बारी है, यहाँ से भी सेक्शन लेंगे इस कॉर्नर पॉइंट से। So one more section from corner point. अब जैसे जैसे आप ऊपर आते जाएंगे आपके सेक्शन की विड्थ बढ़ती चली जाएगी, आपको एक के बदले दो दो सेक्शन मिलेंगे। सो, फिर आप ज़्यादा पेटल बना सकते हैं ऊपर। Next section from here, that's it. अब देखो यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा ऊपर ऊपर भी नहीं जाना है बिकॉज ऑफ ऊपर आपके पास ऑलरेडी बहुत हेयर है। सो कॉर्नर से भी आप हल्का सा स्प्रेड करें इसको, बेस को कवर करने की कोशिश करें। यहाँ पे हमने कुछ पिन लगा देनी है ऐसे, ताकि ये सेक्शन जो है यहीं पे जुड़ा रहे, बेस को कवर करते हुए आए। एंड ठीक अपोजिट साइड गए हम, ऊपर आ गए हैं। देखो बेस आपका बहुत जल्दी कवर्ड होगा बिकॉज ऑफ स्प्रेडिंग टेक्निक है, बाल को फैला रहे हैं आप तो बहुत जल्दी आपका बेस कवर हो जाएगा और पीकॉक ब्रेड आपकी तैयार हो जाएगी। आपको बाल बल्कि सोचना पड़ेगा कि किधर दूँ मैं इसको, यहीं पे रखा इसको। यहाँ से आपने फिर कॉर्नर पॉइंट पे देना है। So will cover this point. यहाँ से आप पीकॉक पेटल्स को बनाएंगे, ये इसके पंख को तैयार करना है। आप देखें उधर मिरर में, yes it's looking nice. Spread करें इसको और देखें यहीं पे अच्छा लग रहा है या नहीं, मिरर में चेक करेंगे। अभी हमने होल्ड स्प्रे नहीं यूज़ किया, बस हम जस्ट देख रहे हैं अभी।
यस, ये चीज़ों का आपने विशेष तौर पे ख्याल रखना है कि आपकी पेटल्स कहाँ पे आ रही हैं, लुक आ रही है या नहीं आ रही है, तो बार-बार मिरर में चेक करना है आपने। और साथ-साथ में ये भी देखना है कि बेस कवर हो रहा है या नहीं हो रहा है। Yes, it's looking nice. So अभी तक हमने ब्रेड को ऑलमोस्ट आधा हमने बना दिया है। स्प्रे करें, जिस दिशा में आपने इसको स्प्रेड किया है, बाल को ले जा रहे हैं, उसी दिशा में आपने, उसी डायरेक्शन में आप इनको क्लीन भी करेंगे। सो, अभी तक आपने इतना पार्ट तैयार किया, ऑलमोस्ट आधा हमने बना लिया है। हम्म, सुंदर लग रहा है, इट्स लुकिंग प्रीटी। छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें, दैट्स इट. और शेप में दें, वी शेप बनानी है आपने, यू, तो वी शेप बनानी है इस ब्रेड की, तो कॉर्नर टू कॉर्नर भी ध्यान रहे, इंटरनल बेस ना दिख रहा हो। क्लाइंट को सीधा रखें, मालूम चलेगा आपको कि पेटल्स आपके इसके फेदर की जो प्लेसमेंट है वो कहाँ पे देनी है, स्प्रेडिंग आपको कहाँ पे इसको प्रेजेंट करना है। बाकी सारे छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को इनसाइड अंडर द बेस आपने करना है। Yes, it's looking nice. जितना आप छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर का ध्यान अभी रखेंगे, बाद में आपके hairstyle में फिनिशिंग उतनी अच्छी आएगी। वाह, it's looking pretty. Okay, so अभी हम इन सेक्शन को भी लेने वाले हैं, ये भी सब नीचे ही आएंगे। यहाँ पे भी देखो ये वाले सारे हेयर भी हमारे पास में हैं, तो इन सबको आप यहीं पे लेके आने वाले हैं। सो यहाँ के सेक्शन वहाँ और वहाँ के सेक्शन हम यहाँ लेके आने वाले हैं। सो फ़िलहाल आपने यहीं से इन सभी हेयर को लेके आना है और इनको आप तैयार करने वाले हैं। आधा हमने बना लिया है इसको, बाकी ये साइड साइड। ओके, सो अब हमने बनाना है पफ एंड लाइंस वर्क। अब हमारे पास अभी डेंसिटी काफ़ी अच्छी है, लेकिन जब आपके पास डेंसिटी कम हो तो आपने बैक कॉम करके वॉल्यूम देना है। सो, अभी हमारे पास डेंसिटी काफ़ी हैवी है तो आप हल्का सा फिर भी बैक कॉम कर रहे हैं, हम पफ तैयार करेंगे और फ्रंट वेरिएशन भी देना है हमने। तो लाइंस वर्क हम इस पे दिखाने जा रहे हैं और ठीक इसी पॉइंट पे हम इसको लॉक करने वाले हैं। सो हॉरिजॉन्टल सेक्शन लें, बैक कॉम करके पफ तैयार करें जितना आपको वॉल्यूम चाहिए हो। So will do back comb. So ऊपर ऊपर तक आपने जहाँ तक भी आपको वॉल्यूम चाहिए हो बैक कॉम करना है, सेक्शन को स्प्रे करें और फिर इसको पलट देना है पीछे की तरफ। कितना फ्लफीनेस चाहिए इसको प्रेस करें और उतना वॉल्यूम आप मेंटेन करें। बाकी सभी हेयर को इसको राउंड शेप बनाएं, ऐसे गोल कर दें इसको। और जब आपको हाइट चाहिए होती है तो बैक कॉम थोड़ा ऊपर ऊपर तक करना है। ध्यान रहे लाइन बनानी है तो फ्रंट वाले सेक्शन को थोड़ा आप क्लीनर रखेंगे ताकि लाइन बनाते समय वो इंटरनल बैक कॉम विजिबल ना हो। ये दूसरा सेक्शन, इसको भी आप बैक कॉम करें, ऊपर ऊपर तक आ जाएं बैक कॉम करते हुए। शेप तैयार करनी है, कितना बाउंस चाहिए, स्प्रे करेंगे और इसको भी आप फैला देंगे। सो ये हमने बाउंस तैयार किया, स्प्रेड करें इसको भी, दैट्स इट. सो ऊपर ऊपर से हमने थोड़ा इसको क्लीन भी कर दिया। सो ये हमने हल्का सा वॉल्यूम तैयार किया, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम नहीं चाहिए हमें। और साथ साथ हमने रिमेनिंग हेयर पे बैक कॉम केवल रूट पे किया है, यहाँ लेंथ पे नहीं है। और ये लास्ट सेक्शन है, सो इसको भी आप माइनर सा जस्ट एंड रूट पे ही आपने बैक कॉम करना है। स्प्रे करेंगे, हल्का सा किया है हमने नाक के बराबर, और इसको पलट देना है। ये क्लीनर लेयर है जो कि इस पफ के ऊपर आएगी और इसमें आप लाइंस वर्क तैयार करेंगे। दैट्स इट. क्लीन करें, क्लीन करें। अब लाइंस वर्क आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसी लाइंस वर्क इसमें बनाना चाहते हैं, डीप देना है या कॉमर्शियल देना है। सो पतली पतली लाइन आप तैयार करें इसके ऊपर, जो कि अभी आप लोग बनाते ही हैं, जो कि ट्रेंडिंग में है कॉमर्शियल लाइन। प्रेस करें पफ को थोड़ा सा आगे की तरफ, श्रिंक करें कॉर्नर टू कॉर्नर। प्रेस किया हमने, थोड़ा आगे की तरफ पुश करना है। यहाँ पे देखो ज़्यादा बैक कॉम हो रखी है तो हम उसको रिमूव कर रहे हैं। जहाँ पे ज़्यादा बैक कॉम है उसको हटा दें और जहाँ पे कम है वहाँ पे आपने टेल कॉम से ऊपर उठा देना है। एक वुडन स्टिक यहाँ रखी, एक वुडन स्टिक हमने दूसरे किनारे पे रख दी है। सो कुछ इस तरीके से आपने इस पफ को बनाना है, नीट एंड क्लीन करना है और उसके बाद आप लाइंस वर्क तैयार करेंगे। सो फ्रंट से देख लेते हैं लाइंस वर्क। मेक श्योर पहले आपने पफ को गोल बनाना है, उसके बाद आप लाइंस वर्क बनाएंगे। सो पहले मिडिल से हल्की सी, फिर सेकंड, थ्री, फोर, तीन तीन लाइन हम बना रहे हैं अभी इसके ऊपर। सो बिल्कुल नेल से आप खींचें और लाइन वर्क को तैयार करें। हल्की हल्की टेक्सचर लाइन हमने प्ले करी है। साथ साथ में आप चाहें तो फिक्स भी कर लें होल्ड स्प्रे से। वन टू वन टू स्प्रे करना है, क्लीन करना है, स्प्रे करना है, क्लीन करना है। सो, बहुत फाइन लाइन हमने तैयार करी है कुछ इस तरीके से। यस, इट्स लुकिंग नाइस। आप देख सकते हैं डिफरेंस कि प्लेन कैसे लग रहा है और उधर वाली लाइंस के साथ में कितना अच्छा लग रहा है। सो पुलिंग टेक्निक थोड़ा सा आपकी हेयर स्टाइलिंग को एनहांस कर देती है, जो भी पैटर्न जो भी वेरिएशन आप बना रहे हो, but it's depend on try client के टेस्ट के ऊपर निर्भर करता है उसको लाइंस वर्क पसंद है भी या नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि सभी क्लाइंट्स को हो। सो ये आपने ख्याल रखना है और क्लाइंट को पूछना है कि लाइंस वर्क चाहिए या नहीं। यस, इट्स लुकिंग नाइस। तो आप इधर से भी लाइंस वर्क बनाएं, फिक्स करें इनको। दूर से हम स्प्रे कर रहे हैं, टाफ्ट का स्प्रे अभी हम यूज़ कर रहे हैं। तो हल्की हल्की लाइंस वर्क आपने तैयार करनी है। या it's looking pretty, that's it. तो ये हमने पफ बना दिया है, लाइंस भी हमने बना दी है। Now will lock इसको हम लॉक करेंगे बैक ऑफ द पॉइंट से। सो हमने इसको रबर बैंड के साथ में लॉक करना है, लाइट हल्के हाथ से। तो ये हमने यू पिन ली है और इसको दोनों साइड से, बेस अंदर है ही, इसको ऐसे क्रॉस करके लगाना है डायगोनल, और ये भी डायगोनल, दैट्स इट। अब इन वुडन स्टिक को निकाल दें। सो ऐसे आप इसको लॉक करेंगे with using rubber band. Yes, it's looking nice. So ये हमने बनाया पफ और उसकी लॉकिंग करी। अब हम चलते हैं फ्रंट वेरिएशन पे। सो देखिए ये वाले हेयर अभी हमने छोड़ के रखे हैं, इनको हम यूज़ करने वाले हैं पिकॉक्स पैटल के लिए। सो यहाँ से ये यहाँ जाएंगे। पहले हम फ्रंट वेरिएशन तैयार कर लेते हैं, फिर आपको बहुत सारे हेयर मिल जाएंगे, फिर बैकअप पॉइंट पे सिर्फ रह जाएगा इसको बनाना। अभी हमने आधा ही तैयार किया है उसे। तो फ्रंट वेरिएशन हम फॉरवर्ड ग्रेजुएशन सॉरी तो फ्रंट वेरिएशन हम थोड़ा डायगोनल सेक्शन के साथ में दे रहे हैं। सो यहाँ आपने डायगोनल सेक्शन लेना है, तिरछा, ये देखिए यहाँ से रिसीजन पॉइंट से मान लीजिए आप, और सिंपल सा फॉलिंग वे में तैयार कर रहे हैं हम इसको। कॉम करेंगे साइड पॉइंट की तरफ, शाइन स्प्रे करें पहले तो शाइनिंग के लिए, फ्रिज कंट्रोल के लिए, और फ्रंट पे देखें कैसा रिजल्ट आपको चाहिए। तो थोड़ा स्प्रेडिंग चाहिए हमें इसके ऊपर, फॉलिंग लुक भी आप दे सकते हैं। तो कॉम करें बारंबार, फॉल आगे की तरफ, ठीक है, थोड़ा सा इसको ऊपर उठने दें और फिर फ्रंट पे आपने इसको फैला देना है। कितना फॉल चाहिए ये चेक करें, ठीक है, अच्छा लग रहा है, सुंदर लग रहा है। तो मैनिक्यून पे भी देखो हमने पहले शेप तैयार करी, थोड़ा सा पुश किया इसको ऊपर, इसको फॉरवर्ड की तरफ प्ले किया, और ये रुकेगा नहीं तो इसको स्प्रे करेंगे हम यहाँ पे। सो लाइन भी बना दे साथ साथ, पहली लाइन अलग कर दी हमने डिस्कनेक्टेड, इसको भी अलग, इसको भी अलग स्प्रे कर दिया है। तो स्प्रे के बाद लाइन नहीं बनानी है, बस हमने ये पहले लाइन खींच दी थी हल्की हल्की, तो बस उसी को इन्हांस कर रहे हैं। और साथ साथ में यहाँ पे यू पिन लगा दें इसको रोकने के लिए अभी फ़िलहाल। तो ये टेम्परेरी होल्ड है, बाद में जैसे जैसे आप स्प्रे अप्लाई करते चले जाएंगे ये एज इट इज़ फिक्स हो जाएगा। सो ये हमने जस्ट फॉल दिखाया क्लाइंट के फेस पे, फोरहेड पे। नाउ यहाँ रोकेंगे सेक्शन को, पीछे सरक जाएंगे आप। देखो बैंक्स ब्रॉड हो रही है तो आपको इसको ज़्यादा ब्रॉड दिखाना है भी या नहीं, नहीं तो इसको देखो ये पीछे से थोड़ा वाइडर हो रही है, तो हमने एक यू पिन लगा दी पीछे कि ये इससे ज़्यादा पीछे नहीं जाएगी। सो आप इसको कंट्रोल कर ले यहीं पे यू पिन लगा के। सेक्शन हाथ को सरकाना है, पीछे जाना है कुछ इस तरीके से। पीछे आ गए हम, देखो यस इट्स लुकिंग नाइस। और इस पे आप हल्का हल्का लाइंस वर्क जो आपने खींची थी उनको कंटिन्यू बैक पॉइंट तक आप ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ से भी उठा लें, यहाँ से भी दिखा लें। तो ऐसे कुछ आप हल्की हल्की लाइंस आप इनको बैक ऑफ द पॉइंट तक कंटिन्यू आप ड्रॉ कर सकते हैं।
Yes, it's looking nice. Spray करें एंड इनको भी फिक्स कर दें। सो, ये हम कॉमर्शियल वे में बना रहे हैं, हल्का हल्का, जो कि आप अपने क्लाइंट्स के ऊपर बना सकते हैं। इसको फिर आपने ट्विस्ट करना है, ओवलनेस का ख्याल रखना है, पफ से ज़्यादा बाहर नहीं जाएंगे। टर्न किया हमने एक बार, इसको ट्विस्ट किया, देखो ऐसे थे हम, ट्विस्ट किया हल्का सा, देखना है गोलाई मैच करनी है, या इट्स लुकिंग नाइस। और यहीं पे आपने इसको बॉब पिन से नीचे बॉब पिन लगानी है। कॉम किया हमने यहाँ पे हॉरिजेंटल ही, यहाँ पे ये देखिए हाथ से पकड़ लिया है इसको और बॉब पिन से यहीं पे हम लॉक कर देंगे, ठीक फिंगर के ऊपर लगाना है। So now will lock with the bobby pin. Light locking है ये, हल्के हाथ से आप लॉक कर रहे हैं, एक से ना ठहरे तो दो पिन आपने लगा लेनी है, पहले आधा उससे और फिर आधा इससे। Yes, it's looking nice. So ये आपकी फ्रंट बैंक्स थी तो आपने तैयार की है with the following section. Next section यहाँ से आपका फिर उठेगा, इसको भी आप स्प्रेडिंग करके ले जाएंगे। Now this is our second section. Comb करें, कॉम करें, देखिए कितना फॉल क्लाइंट के फेस पे सूट कर रहा है, हल्का सा ही फॉल चाहिए आपको। शाइन स्प्रे करें, इस पे भी क्लीन करें इसे। देखो पहले शाइन स्प्रे करें बनाते समय एंड देन इसको कॉम किया बारंबार ताकि एक भी हेयर आपका डिटेंगल ना रहे, फ्रिजी ना रहे। स्प्रेड किया, थोड़ा ज़्यादा बाहर हो रहा है तो खींच दें इसको, पीछे खींच लिया हमने, दैट्स इट. तो थोड़ा ही पुल किया है हमने और हल्की हल्की लाइन इस पर भी खींच देंगे। वन, यहाँ से टू, यहाँ से थ्री, यहाँ से फोर, दैट्स इट. ऐसे हल्की हल्की लाइन आप ड्रॉ कर लें तो सुंदर लगेंगी। और ये लास्ट लाइन, बस आपको अच्छी लगे तो आप इनको फिक्स कर दें। पहले स्प्रे करना है और फिक्स कर देना है, ब्लो भी करें, स्प्रे को सूखने दें और फिर आप लॉकिंग के लिए जाएं। दैट्स इट. सो हमने स्प्रे किया, नाउ फिर इसको पलटना है। देखो सो यहाँ से भी आपने फिर इसको टर्न करना है, फ्लैप आप टर्न किया, लाइंस को दिखाया, प्रेजेंट करना है। यहाँ पे जाती हुई अच्छी लगेंगी लाइंस आपकी। ये इट्स लुकिंग नाइस। स्प्रे करें इनको भी एंड फिक्स कर देना है। सॉरी दोस्तों, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाता है बिकॉज ऑफ आप लोगों को हर एक चीज़ हम दिखाते हैं डिटेलिंग में कि आपको ऐसा फील नहीं होगा कि हम आपको लाइक, uh, कोई भी पार्ट स्किप कर रहे हैं। बहुत बारीकी से आप लोगों को बताते ताकि समझ में आए जो भी बिगिनर है या जो बिगिनर नहीं भी है उनको भी। So this is our second flap जो हमने स्प्रेडिंग टेक्निक से बनाई। Yes, it's looking pretty. Now third one, तो ये सारे सेक्शन यहाँ पे आ रहे हैं, यहाँ से भी हमने लेना है, सिर्फ कॉर्नर का सेक्शन लिया हमने और इसको भी आप तैयार करेंगे। थर्ड फ्लैप, इसको पूरा कंटिन्यू हम तैयार कर रहे हैं।
यहाँ से फिर हमने डायगोनल लिया, इसको स्प्रेड करेंगे और ठीक इसको ओवरलैप करते हुए वहाँ जा रहे हैं। सो इसको भी कॉम करें, साइड पे आना है, शाइन स्प्रे करें, इसको भी आपने कॉम करना है, अगेन कॉम, और इसको भी स्प्रेड करना है। यस, स्प्रेड करें, यहाँ जाना है, टर्न करना है। सी, तो ये हमारी थर्ड फ्लैप है जो तैयार हो रही है। Pulling technique, one two three, yes four, यहीं से, और लास्ट ये फिफ्थ। तो ऐसे आप इसको स्प्रेडिंग एंड लाइंस वर्क तैयार करेंगे। अभी केवल हमने शाइन स्प्रे किया है। नाउ बनने के बाद में अब हम ये ब्लैक वाला स्प्रे यूज़ कर रहे हैं, टाफ्ट का होल्डिंग स्प्रे। पाँच नंबर का इसका होल्ड है। थोड़ा पास से अप्लाई किया हमने, छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर बहुत हैं इसलिए, और इनको क्लीन करते हुए ब्लो करेंगे आप, क्लीन करते हुए लेके जाएंगे। यस, टर्न करें यहाँ पे, इनको भी इन्हेंस करना है एजिस पॉइंट तक, तो हमने इनको क्रीज किया, दिखाया, टर्न किया फ्लैप को। And now again with the bobby pin आप इसको बॉब पिन से लॉक कर देंगे। बेस हमने लगा ही रखा है तो बेस के सपोर्ट में हम इसको लॉक कर रहे हैं। That's it. तो यहाँ तक हमने इसको बनाया। सो ये front variation आपने कुछ इस तरीके से तैयार करना है। Yes, looking beautiful. Now other side से भी आप इसको तैयार करेंगे। So same work we are just playing from other side. इसमें आपकी दो फ्लैपें बनने वाली हैं और फेस फ्रेमिंग सेक्शन चाहे तो आप छोड़ सकते हैं। अभी हमने उस साइड से नहीं छोड़ा because of falling वे था। यहाँ पे ऑप्शनल है, आप छोड़ सकते हैं इस रिसीजन पॉइंट से। अच्छा लगे तो छोड़ सकते हैं, नहीं तो आप पीछे इसको प्ले कर सकते हैं क्लीनर में। चलिए छोड़ लेते हैं। मैनिक्यून पे आप हल्का सा ही स्ट्रैंड छोड़ते हैं, इनफ रहता है, इतने में आपको चंक्स मिल जाता है जितना आपको चाहिए। सो, यहाँ से भी हमने डायगोनल सेक्शन लेना है, तो ये हमने डायगोनल सेक्शन लिया और इसको कॉम करेंगे आप। पफ के साथ में मर्ज करना है आपने, गोलाई मेंटेन करेंगे, ओवल शेप, यस, फेस से बाहर ना हो। तो इसको आपने कॉम किया, सिंपली हमने कॉम किया है, पफ के साथ कनेक्ट किया है। यस, इट्स लुकिंग नाइस। और लाइंस वर्क तैयार करेंगे। सो, पहले हम हल्का सा इसमें शाइन स्प्रे कर रहे हैं ताकि जो है शाइनिंग के साथ में बने, आउटकम रिजल्ट अच्छा आए, नीट एंड क्लीन। कॉम करें इसे, कॉम करें, स्प्रेडिंग करना है, छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें, कॉम टर्न किया इसको, इतना ही चाहिए हमें। वॉल्यूम लाइन बनानी है, वन कंटिन्यू करना है जो लाइन हमने बनाई है, और आगे से हम उठा रहे हैं लाइंस वर्क को ताकि फ्रंट से ज़्यादा विजिबल हो, फ्रंट लुक आए।
लुकिंग प्रिटी। सो ऐसे ही आप लाइंस वर्क को तैयार करेंगे। यू पिन से पीछे जस्ट हमने अभी होल्ड किया है इसको टर्न करते हुए। फ्रंट पे पहले लाइंस वर्क को तैयार करें। फ्रंट इंपॉर्टेंट है, अभी आपको फ्रंट लुक को इन्हांस करना है। सो हम लाइंस वर्क को बना रहे हैं और दिखा रहे हैं अच्छे से, बराबर बराबर डिस्टेंस में। जहाँ पे आपको लगे दिखनी चाहिए तो वहाँ पे आप पुल कर दें। फाइन फाइन लाइन यहाँ पे भी आपने तैयार करी, बनाया इसको। यस, इट्स लुकिंग नाइस। बस आप स्प्रे कर दें इस पर। ये छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को भी बैकवर्ड की तरफ ही लेके जाना है। सो स्प्रे करें, फिक्स करें, स्प्रे करें, फिक्स करें। स्प्रे थोड़ा दूर से ही अप्लाई कर रहे हैं हम। एक स्प्रे का डिस्टेंस मेंटेन करके चलें या 15 टू 20 सेंटीमीटर डिस्टेंस से आपने करना है। इसको भी यहाँ पे ट्विस्ट किया आपने, हल्का सा टर्न किया है आपने ऊपर की तरफ, और यहाँ पे देखो आपने एक बोपिन यू पिन लगाई है हमने ऐसे डायगनली सीधा आगे की तरफ, और यहीं पे आप फिर ये बॉब पिन लगा देंगे। यू पिन को हटा दे बाद में। सो बॉब पिन लगाने के बाद यू पिन की ज़रूरत नहीं है, उसको हटा देना है। अभी एक और सेक्शन आएगा जो कि आप सेम फ्लैप यहाँ से हमने लिया, नेक्स्ट सेक्शन ये छोड़ दिया है, इसको भी कॉम करेंगे और ठीक ये भी फ्लैप तैयार करते हुए अपोजिट साइड जाएगा। ये ठीक इसके नीचे आप इसको लॉक कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा कवरेज करना है हमने, तो इसको हम थोड़ा आगे ले आते हैं। So we are just connecting here, यहाँ पे हमने कनेक्ट किया इसको, या इसको थोड़ा नीचे कर लें, उसको कवर करते हुए फिर आप लॉक कर सकते हैं। थोड़ा सा नीचे लॉक किया हमने इसको। सो नेक्स्ट सेक्शन प्लानिंग के साथ यहाँ ले जाएंगे, कवर अप करेंगे और इसको यहाँ पे आप यूँ आप कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा अप कर देंगे हम, तो दोनों फ्लैप आपके आपस में जुड़ जाएंगे। ये सो ये लास्ट सेक्शन है फ्रंट का, आपका दूसरा सेक्शन। इसको भी शाइन स्प्रे करें, कॉम करें और सेम टेक्निक के माध्यम से आप इसको पीछे ले जाएंगे। स्प्रेडिंग, हल्की हल्की लाइंस आप दिखाएं, देखें फॉल कितना चाहिए उतना ही फॉल दें, बहुत ज़्यादा फॉल लुक देने की ज़रूरत नहीं है। मिरर में चेक करें पहले, तो आपने फ्रंट ही देखना है कि जी कितना फ्रंट पे फॉल जा रहा है और उसके अकॉर्डिंगली आप लाइन वर्क खींच देंगे। दैट्स इट, इतना फॉल बहुत है। कान के ठीक ऊपर तक हमने रखा है। यस, नाउ हल्के हल्के लाइन दिखाएं, इसको टर्न करना है, ऊपर की तरफ आपको स्प्रेड करना है और यू पिन लगाएंगे हम यहाँ पे इसको रोकने के लिए। So we are just putting a U pin over here, यहाँ पे ये ब्लैंक ना लगे तो ऐसे आप यू पिन लगा लें इसको रोकने के लिए। अभी हमने कोई भी होल्ड स्प्रे नहीं किया है, जस्ट हम पैटर्न को तैयार कर रहे हैं। और इसको अपोजिट साइड आए, नीचे बेस है और बेस के साथ में आप इसको डायरेक्टली लॉक कर सकते हैं। तो जब बेस या स्पंज वगैरह कुछ रहता है तो डायरेक्टली आप यू पिन्स का यूज़ करते हुए उसको आप लॉक कर सकते हैं। थोड़ा हमें इस फ्लैप को और अच्छा बनाना है, सो हम इसको थोड़ा सा लाइंस वर्क बेहतर करेंगे इसमें। सो हमने कॉम किया, कॉम किया, कॉम किया, neat and clean, neat and clean, neat and clean. सबसे पहले ऊपर वाली लाइन यहाँ पे टॉप पॉइंट से इसको यू पिन से यहीं पे होल्ड कर दिया, ऐसी चाहिए हमें। दूसरी लाइन यहाँ पे उठाया, इसको भी आपने यू पिन से होल्ड कर देना है। तीसरी लाइन ये आई रही है, इसको भी खींचे। चौथी लाइन यहाँ पे खींच दें। फिफ्थ लाइन ये सबसे नीचे। तो यहाँ पे फ्लैप को हमने थोड़ा सा वाइडर कर दिया है नीड के अकॉर्डिंगली। यू पिन लगाते रहें और इसको अपनी शेप को तैयार करने के लिए जैसा आपको लाइंस वर्क चाहिए। यह so this is our side flap और फ्रंट से भी इतना ही फॉल चाहिए था हमें, बस स्प्रे करें एंड फिक्स करें। तो जैसे आपको लगता है कि फ्लैप आपकी सही बन गई है, अच्छी लग रही है, तो बस आप उसको होल्ड स्प्रे के माध्यम से फिक्स कर दें। यस, तो यहाँ तक हमने इसको बना लिया है और यहाँ पे आप ठीक एक और यू पिन लगा लें, चाहे फ्लैप के नीचे चले जाएं और उसको अंदर ही लॉक कर दें। तो यहाँ से ये पिंस भी आपकी नज़र नहीं आएंगे। सो इनसाइड फ्लैप के नीचे जाके आपने हॉरिजॉन्टली, नीचे बेस है, स्पंज है, उससे कवर कर लें। यस, इट्स लुकिंग नाइस। तो दोनों फ्लैपें हमने मिला दी हैं। अब ये सारे सेक्शन बैक पॉइंट पे आ गए हैं। बस अब आप पीकॉक पीकॉक ब्रेड को आप कंटिन्यू करने वाले हैं। ये सारे हेयर आपने पीकॉक में ही या पेटल्स में ही आपने कन्वर्ट करने हैं। सो अब देखिए आपको कहाँ कहाँ पे ज़रूरत है और वहीं वहीं पे आप इनको प्ले करें। पहले कोने के सेक्शन, फिर मिडिल के सेक्शन आपके आने हैं, मिडिल ऑफ पॉइंट के। सो यहाँ कॉर्नर से आप लेके जाएंगे इसको बनाते हुए। अभी डेंसिटी ज़्यादा है, सो मिडिल वाले हेयर को पहले आप ऊपर सिक्योर कर लेते हैं, ये वाले हेयर को। ये आपके पफ के हेयर हैं और ये जो फ्लैप आपने बनाई है ये उनके हेयर हैं।
इनको हमने ट्विस्ट किया, ट्विस्ट किया, ट्विस्ट किया और यहीं पे ऊपर आप एक यू पिन से इसको होल्ड कर लें। किसी से आप ऐसे रुकवा भी सकते हैं या होल्ड करवा सकते हैं। सो अभी हमने ठीक यहाँ पे ही इसी पॉइंट पे जस्ट यू पिन की मदद से, क्लिप्स नहीं लगानी है, यू पिन ही लगाएं तो ये ऐसे होल्ड हो जाएगा। अब आप इन सेक्शंस पे काम कर सकते हैं। सो नाउ यहीं से आपने पेटल्स को तैयार करना है। सो ये वाले सेक्शन से आपने कॉर्नर पॉइंट से कवरेज करनी है। ये कोने वाला सेक्शन है, कॉर्नर पॉइंट का सेक्शन। सो यहाँ से आपने इसको बनाना है। So first will create spreading over here. यहाँ पे आपने स्प्रेडिंग करनी है कुछ इस तरीके से। थोड़ा इसको कंप्रेस कर दें कॉर्नर पॉइंट पे। उसको आपने कैसा आप इसको दिखाना चाहते हैं, साइड पॉइंट पे विजिबिलिटी कैसे चाहिए, इसको स्प्रेड कर दें, कॉर्नर पॉइंट से बिल्कुल कवर अप कर दें कि ताकि कोने से ये ऐसा खाली खाली ना लगे, कवरेज आपको पूरी मिले। और ये यू पिन्स आपने लगा देनी है साइड पॉइंट से, या वुडन स्टिक का भी आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं, बैम्बू स्टिक का शेप देने के लिए। सो ये हमने साइड पॉइंट से तैयार किया और यू पिन्स लगा लेनी है। Yes, it should be connected. तो ये अभी हमने कॉर्नर पॉइंट पे दिया है। Yes, it's looking nice. So आपने यू पिन्स लगाते जाना है शेपिंग के लिए, जैसे हमें रिजल्ट चाहिए। That's it. और इस सेक्शन को फ़िलहाल आप ऊपर ही अभी होल्ड कर दें। ये हमने अभी बस लॉक कर दिया है with using U pin. So ये पहला सेक्शन हमने दिया यहाँ पे। नेक्स्ट लीफ आपको यहाँ से चाहिए तो इसको भी आपने यहीं पे प्ले करना है। So I want like this, यहाँ पे मुझे ये रिज़ल्ट यहाँ चाहिए, petal. It's looking nice. So इसको आप यहीं पे प्ले करेंगे इसी कॉर्नर पॉइंट से। सो ये यहाँ आ जाएगी। नाइस। जितना आपको पेटल्स की लेंथ चाहिए उतना आप उसको विजुलाइज करें और चेक करें कैसा लग रही है ये। वन, और स्प्रे भी करें, फिक्स भी करें, शार्प होनी चाहिए। यू पिन लगा रहे हैं सेकंड, नाउ थर्ड, फोर्थ। आप ऊपर तक लगा सकते हैं इसको, जितना आप इसको स्प्रेड करना चाहते हैं। तो देखो हम एक साइड से थोड़ा ऊपर खींच भी रहे हैं, उसकी लेंथ को ज़्यादा दिखा रहे हैं। यस, इट्स लुकिंग नाइस। छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें और इस सेक्शन को भी आप ऊपर जाने के बाद बेस के ऊपर ही आपने लॉक कर देना है। सो, अभी हमने ये दोनों सेक्शन छोड़े हुए हैं, बचे हुए हैं, अभी हमने इनको फिनिश नहीं किया है। नाउ कॉर्नर पॉइंट से इधर से भी आपने सेम वे सेम टेक्निक से आपने यहाँ पे भी तैयार करना है इस सेक्शन को। बाकी आपके पास लॉन्ग हेयर रहेंगे तो और भी लंबी ये बन सकती है।
तो सबसे कॉर्नर वाला सेक्शन लेना है, कॉर्नर पे ही प्ले करना है। तो इसको यहाँ लाएं आप, बाकी को यहाँ पे आपने रखना है, इस साइड ले आए हैं। अभी कॉम करें, कॉम करें, साइड पॉइंट पे कैसे आपने उसको कहाँ पे आपने प्लेस करना है वो मिरर में देखना है आपने। मिरर में देखते हुए आप बनाएंगे। सो आपको आइडिया लगता रहेगा कि नेक्स्ट पेटल, पहले ब्रेड को देखें आप, आपकी पीकॉक ब्रेड को नीड कहाँ पे है, where you need the requirement, कहाँ पे आपको ज़रूरत है, उसके हिसाब से आप इसको बनाएंगे पेटल्स को नेक्स्ट। तो अभी हमें यहीं पे ज़रूरत है कॉर्नर पॉइंट पे, और इसको कवरेज भी करेंगे। सो यहीं पे पकड़ना है और यहीं पे आप इसको स्प्रेड करेंगे डाउनवर्ड की तरफ। Yes, it should be sharp, neat and clean. Spread किया हमने कॉर्नर पॉइंट पे। It's looking pretty. Base को कवर कर दें, हाँ, जो बेस दिख रहा है तो यूपिन की मदद से आप उसको जहाँ तक आपको उसको फैलाना है, इसको तो स्प्रेड कर ही सकते हैं आप। प्रेस करें डाउन, बेस के ऊपर आपने इसको दे देना है। पहली पिन, ये सेकंड पिन लगाए थोड़ा डाउन। जैसे जैसे आप यू पिन लगाएंगे इसका शेप आता जाएगा और लाइंस तो आपकी ऑटोमेटिकली दिख जाएंगे। सो अभी हम ये लेफ़्ट हैंड से लगा रहे हैं, देखो तो साइड पॉइंट से भी हमने इसको पूरा कवर किया है। सो ऐसे आप इसको कवर करते जाएंगे और शेप आती जाएगी। Yes, it's looking nice. Now check करें is it looking nice और नॉट, और स्प्रे कर दें। जब आपको लगे कि अच्छा है तो तुरंत उसको फिक्स्ड भी कर दें। या it should be here, it should be here. U pin आपकी पेटल को प्लेसमेंट देने के लिए और शेप क्रिएट करने के लिए काम में आ रही हैं। सो, इनको आप बाद में निकालेंगे लास्ट में, जब आपका पूरा ब्रेड बन जाएगा। यस, तो ये वाला सेक्शन हम यहाँ लेके आए और इसको हमने यहीं पे लॉक कर दिया ऊपर। Yes, it's looking pretty. अभी ये वाले सेक्शन हमने छोड़ रखे हैं, इनसे हम यहाँ पे आ, कुछ और भी बना सकते हैं, और नहीं तो आप पेटल्स को ऊपर आप इसको ओवरलैप कर देंगे। तो this is our next section. इस पे भी आप यहीं पे मिडिल ऑफ पॉइंट पे बाकी हेयर को छोड़ दें। ये हमने लॉक किया यहाँ पे, दैट्स इट. अंदर बेस है ही और ये हेयर हमने छोड़ रखे हैं। इनको हम देखेंगे कहाँ पे और किस प्लेस पे आप एडजस्ट करेंगे, प्ले करेंगे। सो ये नेक्स्ट सेक्शन आप देखें आपको कहाँ पे पेटल की ज़रूरत है। Yes, it's looking pretty. So now we need one more petal over here. यहाँ पे एक पेटल चाहिए हमें। सो, यहाँ पे हमें एक पेटल बनानी है, तो यहाँ से हम एक सेक्शन ले लेंगे और यहाँ पे मिडिल ऑफ पॉइंट पे हम एक पेटल दे देंगे। तो पहले हम इन बाल को ऊपर सिक्योर कर लेते हैं ताकि हम वहाँ पे आराम से एक पेटल बना सकें।
इनको हमने रोका, इस सेक्शन को लाना है। सी तो आपने देखना है ज़रूरत कहाँ पे है, आपको पेटल्स की नीड कहाँ पे है और वहीं पे आप उसको बना देंगे। नीचे अंदर बेस है, ये सेक्शन थोड़ा हैवी हो रहा है तो हमने आधा इसको इधर ले आए। जितने सेक्शन की रिक्वायरमेंट है उतना ही लें, नहीं चाहिए तो बाकी आप बाद में छुपा सकते हैं ब्रेड लूप की मदद से। जितना आपको पैटर्न क्रिएट करना है उतना रख ले। पीछे बेस है, नहीं तो ये बेस में छुप जाएगा पीछे पीछे। सो इसको भी आप साइड में लाएंगे और इसको ठीक इन दोनों पेटल के बीच में हम दे रहे हैं। सो यहाँ हमने इसको दबाया, लॉक किया और पेटल्स को यहाँ पे प्रेजेंट करना है। ये स्प्रेड करें, स्प्रेड करें, चेक भी करते रहें सही लग रही है या नहीं। यहाँ पे petals, yes it's looking nice. तो इसको स्प्रेड करें, धीरे धीरे ओपन अप करें। हम्म, सुंदर लग रही है, ठीक है। इसको यहीं पकड़ा आपने और ठीक यू पिन से यहीं पे फिर लॉक कर देना है। स्प्रे करें, फिक्स करें। So just apply the hold spray, neat and clean करें। इसका बस आपको कॉम्बिनेशन देना ज़रूरी है कि पहले हमने क्या किया, डाउन पॉइंट से कवरेज करी और फिर फ्रंट हमने बनाया पफ, एंड फिर आप फ्रंट को तैयार करते हुए बैक ऑफ द पॉइंट तक आ गए। साथ साथ में हम यू पिन ज़रूर लगा रहे हैं जैसी हमें पैटल की शेप चाहिए, जहाँ तक आपको कवरेज चाहिए। यू पिन उसको थोड़ा कंट्रोल करके रखे रखेगी, कहाँ पे आपको शेप चाहिए वहाँ पे आप इसको प्रेजेंट कर सकते हैं। Yes it's looking nice. तो हम कॉर्नर टू कॉर्नर पॉइंट से भी ध्यान रखें, बेस कवर होना चाहिए। छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को भी अंडर ही रखें। Yes it's looking pretty. So ये वाला सेक्शन हमने यहीं पे जो एजेस पॉइंट है इसको यहीं पे राउंड करके यहीं पे छुपा दिया है। नाउ नेक्स्ट लीफ आपको बनानी है। अभी हमारे पास ये वाले हेयर भी हैं और इनको भी प्ले करना है। सो ये वाला सेक्शन इसको भी प्ले करते हैं हम इस कॉर्नर पॉइंट पे। एक लीफ आप यहाँ बना सकते हैं लाइक दिस, यस, और एक लीफ हम यहाँ पे इस पॉइंट पे प्ले कर सकते हैं। सो यहाँ से एक हेयर ले लेते हैं जो पेटल्स तैयार करनी है। तो ये सेक्शन आ रहा है यहाँ के लिए और ये सेक्शन आ रहा है यहाँ के लिए। सो एक लीफ हम यहाँ बनाएंगे, एक लीफ हम यहाँ बनाएंगे।
सो यहाँ से हमने इस सेक्शन को लिया। Now we are just playing a petal over here. यहाँ पे आप यू पिन ले आए, यहाँ लॉक किया, डायरेक्शन दी उसको, और यहीं से आप स्प्रेडिंग करके पेटल्स को तैयार करेंगे। यहाँ स्प्रेडिंग, यस, देखें कितनी बड़ी पेटल दिखानी है आपने। स्प्रेड करें, कहाँ पे अच्छी लग रही है ये भी चेक कर लें। This is looking nice. So one petal over here, ऐसे यू पिन लगाएं, स्प्रे कर दें। ऊपर ऊपर आप पेटल्स को अच्छे से अरेंज करेंगे। मेक श्योर ऊपर वाला लुक आपका अच्छा होना चाहिए, ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि पेटल्स का रिज़ल्ट जो है, ऊपर वाली पेटल्स अगर ख़राब हुआ तो बस आउटकम रिज़ल्ट ख़राब हो जाना है। नेक्स्ट, अभी एक पेटल हम यहाँ दे सकते हैं और यहाँ से भी आप पेटल्स को दिखा सकते हैं। स्प्रेडिंग फेदर, हाँ आप सोच रहे होंगे मैं पेटल्स बोल रहा हूँ, रोज़ पेटल्स के जैसा ही है ना, इसलिए पेटल्स बोल रहे हैं। ओके, सो ये हमने एक यहाँ पे बनाया। नेक्स्ट सेक्शन एक आप यहाँ पे भी बना सकते हैं and one more section will play from the corner point. एक हमें यहाँ कॉर्नर पे देना है, सो इसको हम कॉर्नर पे दे देते हैं। पहले जो सेक्शन ईजिली जा रहा है जहाँ पे, उसको वहीं पे प्ले करें। So we are just taking both section over here. ये हम यहाँ पे प्ले कर सकते हैं इन मिडिल ऑफ पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, या यहाँ हम दे सकते हैं। ओके, सो एक सेक्शन हम यहाँ कॉर्नर पे प्ले कर रहे हैं और एक सेक्शन हम यहाँ पे प्ले करेंगे। सो एक पेटल हमें यहाँ प्रेजेंट करनी है। सो पहले हम यू पिन से इसको प्लेस कर रहे हैं यहाँ पे कॉर्नर पॉइंट पे। सो थोड़ा और किनारे पे गए हम, यू पिन लगाई हमने, सेक्शन को कॉम करना है, फ्लैट करना है स्प्रेडिंग के लिए, और यहीं पे आप इसको स्प्रेड कर देंगे। दैट्स इट. और यहीं पे आपने इसको प्रेजेंट कर लेना है। थोड़ा बाउंसी लग रही है तो यू पिन्स का यूज़ करें और इसको प्रेस करके दबा देना है। वन, शेप दे देनी है आपको कैसी आपको चाहिए, एंड इट्स टू, प्रेस करके लगाएं, थोड़ा दब जाएगी पेटल, जितना वॉल्यूम आपको चाहिए पेटल्स में उतना ही प्रेजेंट करें। यस, और ये सेक्शन को भी आपने ऊपर लॉक कर दिया है। दैट्स इट. अभी अगर आपको सेक्शंस की नीड नहीं है तो यहाँ पे आप इनको बैक प्लेस पे ले जा सकते हैं। फ़िलहाल अभी तो एक पेटल हम यहाँ पे भी बना रहे हैं, अगर नीड लगेगी तो will play in back point, इसको हम बैक पॉइंट पे ले जाएंगे ज़रूरत लगी तो।
नहीं, it's not looking nice. So यहाँ पे इसी पेटल को हमने स्प्रेड कर दिया है थोड़ा सा wider. It's looking pretty. Yes, तो ऐसे आप इस peacock braid को बनाएंगे। एक सेक्शन यहाँ प्ले हो सकता है इन दिस वे, तो यहाँ पे हम प्ले करेंगे। कुछ पिन्स आप इंसर्ट कर लें ताकि ये पेटल्स वहीं पे फिक्स्ड हो जाएं। इस सेक्शन को हम यहीं पे प्ले कर रहे हैं, ओवरलैप कर रहे हैं और ठीक अदर पेटल के नीचे हम इसको छुपा देंगे। ये रिमेनिंग हेयर इनको भी जस्ट रोल रोल करें और चाहें तो आप यहीं पे इनको एडजस्ट कर सकते हैं। ये गोल गोल घुमाना है एजिस पॉइंट पे और ठीक यहीं पे आप यू पिन की मदद से इनसाइड लॉक कर दें। एक ये पेटल है जो हमने यहाँ पे प्ले करनी है, बस इसको हम प्ले करने वाले हैं और ठीक इसको नीचे वाली पेटल के साथ साथ आपने प्ले करना है। स्प्रेडिंग स्प्रेडिंग स्प्रेडिंग, इस पेटल के नीचे आएंगे और छुपा देंगे हम। सो पेटल को थोड़ा सा ऊपर करना है। यस, डाउन वाली पेटल के साथ साथ यहाँ पे हमने इसको लिया, कॉर्नर पे जस्ट यहीं पे आपने एक you pin लगा देनी है। That's it. अब बस हम उस वाली पेटल के साथ देखो हमने इसको मर्ज कर दिया है। आपको मालूम भी नहीं चलेगा कि हमने यहाँ पे कोई दूसरी पेटल इसके ऊपर से दिया है। आप लोगों को मालूम चलेगा क्योंकि आप लोग देख रहे हो कि कैसे बन रही है, लेकिन थर्ड पर्सन नहीं बता पाएगा कि उसमें ऊपर हमने पेटल्स को प्ले किया है। कुछ इस तरीके से आप उसका सेटअप कर देंगे। Yes, it's looking nice. So ऐसे आपने इन पेटल्स को बनाना है और इनको आप प्लेस करेंगे जहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट होगी, according to your requirement. Technique है स्प्रेडिंग और सेक्शनिंग कुछ इस तरीके से आप ले जाएंगे जैसे हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। अब इस पेटल को आप थोड़ा प्रेस कर दें, डाउन कर दें, that's it, जहाँ पे आपको चाहिए। Yes, it's looking pretty beautiful. छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें। सो, कुछ इस तरीके से इसका जो है वो आउटकम रिजल्ट आना है। अभी तो ये थोड़ी और भी बनेगी, सो, वो भी हम कंप्लीट करने वाले हैं।
That's it, it's looking pretty. यहाँ पे थोड़ी पिन हम और लगा देते हैं, थोड़ा सा शार्प चाहिए थी हमें तो हमने कॉर्नर से थोड़ा पिन लगा दिया इसको। It should be in like V shape में थोड़ा। ये इट्स लुकिंग नाइस। इसको थोड़ा और डाउन होना चाहिए, तो यहाँ पे ये बस छोटी छोटी करेक्शन आप कर सकते हैं आपकी ब्रेड में, वो देखते देखते आपको मालूम चल जाएगा। Yes, now we covered from the corner point. यहाँ से हमने इसको कवर कर ही रखा है, इसको यहाँ से भी थोड़ा कवर करना है। सो ये छोटी छोटी बातें हैं जो आप ख्याल रखेंगे इसको बनाते समय। वाह, अब ये वाली है, इनका क्या करें हम। इन पे आप कुछ भी बना सकते हैं। यहाँ पे आ, यहाँ पे आप बो सेटिंग कर सकते हैं, रोज़ बन बना सकते हैं, फ्लावर आप यहाँ पे दे सकते हैं, और नहीं है तो इनको पिकॉक पेटल्स ही आप बना सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे हम थोड़ा लॉक कर रहे हैं इसको विद यूजिंग बॉबी पिन। थोड़ा सा उठ रहा है ये, टाइट लॉकिंग चाहिए हमें। That's it. You pin नहीं रोक पा रही है ना सेक्शन को। That's it. ये सो ये वाले हेयर यहाँ पे हम कर लेते हैं बो सेटिंग, है ना। That will be easy, that will be good for you all. वैसे तो यहाँ पे फ्लैपें अच्छी लग रही हैं, फिर भी स्टिल हम सोच रहे हैं यहाँ पे आप लोगों को बो सेटिंग भी बता दें तो आपको थोड़ा और अच्छा लगेगा। पहले हम चेक कर रहे हैं अच्छा लगेगा भी या नहीं, देन डेफिनेटली अगर अच्छा लगेगा तो we can play. So one section we have to play from this point, one section we need that side. ठीक है, बन जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अभी आपको यहाँ पे हम बता रहे हैं बो सेटिंग। सो सबसे पहले आपने इसको एक सेक्शन को उधर प्लेस करना है इस पॉइंट पे। फ्लैट क्लिप लगा लें आप यहाँ पे ऊपर की तरफ ऐसे। एक सेक्शन हमें यहाँ पे देना है, सेंटर हमारा ये है, तो सेंटर से कुछ सेक्शन वहाँ और सेंटर से कुछ सेक्शन हम यहाँ ले आए हैं, और ऊपर की तरफ आपने यूँ फ्लैट क्लिप लगा देनी है। तो दो सेक्शन हमने बनाए हैं, सेंटर से उधर और इधर फ्लैट करके। हाँ, बस स्प्रे करें इसको। अब जहाँ पे आपने ये फ्लैट स्टील क्लिप हमने लगाई है वहाँ पे आप बॉब पिन भी लगा दें उसको रोकने के लिए। बो सेटिंग दे रहे हैं यहाँ पे। वैसे तो फ्लैप ही अच्छी लग रही है, बट फिर भी we are just telling you the technique कि कैसे अगर बनाना हो, कंडीशन आएगी तो क्या करेंगे। तो एक पिन हमने यहाँ लगा दी वर्टिकल फॉर्म में, और एक पिन आपने ठीक सेंटर से उतनी ही दूरी में, मान लिया ये थ्री फिंगर डिस्टेंस पे है, तो यहाँ से भी आपने थ्री फिंगर डिस्टेंस में एक वर्टिकल वे में बॉब पिन लगा देनी है और इन क्लिप्स को आपने हटा देना है। Yes, it's looking pretty. तो ये अभी सिर्फ प्लेसमेंट हुई है सेक्शंस की।
अब बाकी जो ये बचे हुए सेक्शन हैं इनको आपने पलटना है। फ्लैप तैयार करें या फिर ऐसे हल्का सा स्प्रेड करें, इसको भी यहाँ पे स्प्रेड कर लें और इस पर आपने स्प्रे का यूज़ करना है। So will apply hold spray from down and from front. Border line तैयार करें, बॉर्डर लाइन तैयार करें, फूक मारें, ब्लो करें, ब्लो करें, ब्लो करें। यस, इसको पलट देना है, श्रिंक कर देंगे यहाँ सेंटर पॉइंट पे। जैसे स्प्रे सूख जाएगा you will apply just U pin centre of the point पे। ये सो ये आपने वन साइड का सेक्शन तैयार किया with using hold spray. Spray की मदद से ये छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कनेक्ट करें। यस, इट्स लुकिंग नाइस। तो ये अभी हमने एक ही तरफ प्ले किया है, बाकी के सेक्शंस को नीचे की तरफ ही जाने दें। स्प्रे कर लें, छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर हैं तो ये कंट्रोल में रहेंगे। दैट्स इट, लीव, छोड़ देना है, ठीक है। नाउ ये वाला सेक्शन देखो, स्टील क्लिप को हटा दें, यहाँ से भी सेम करना है जैसे हमने उधर किया। इसको भी यहाँ आपने थोड़ा स्प्रेड कर ले पहले। देखो छोटे छोटे बाल हैं इसमें, मीन्स ब्रेकेजेस हेयर ज़्यादा हैं, तो हम इसको स्प्रे के साथ में बना रहे हैं। यहाँ कॉम किया हमने इसको और स्प्रेड करेंगे पहले। So will spread this section ऊपर की तरफ और इसको नीचे की तरफ फैला देना है दोनों तरफ से। स्प्रे करेंगे बैक से और फ्रंट से, रोक देंगे, फिक्स कर देंगे। छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें। दैट्स इट. तो हम छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को चिपका रहे हैं और ठीक इसको भी जैसे ये सूख जाएगा पलट देना है। सो इसको भी पकड़ा आपने और ठीक यहीं पे मिडल ऑफ पॉइंट पे श्रिंक करना है। तो पहले इसको फिक्स किया कॉर्नर टू कॉर्नर, ये दोनों फ्लैपें, दोनों तरफ की फ्लैपें बराबर और एक जैसी होनी चाहिए। तो पहले देखें, yes it's looking nice and just applied the U pin. अब आपने इसमें भी यू पिन लगा देना है। नीचे स्पंज है ही, सो यहाँ से भी आपने बनाया और उस साइड से भी आपने बनाया। ये स्प्रे करें इसको भी एंड फिक्स करें।
That's it. यहाँ पे कोई लाइन नहीं नहीं आनी चाहिए। सो ये हमने दो सेक्शन तैयार करे, दो फ्लैपें तैयार करी, एक इस इस तरफ से और एक इस तरफ से। तो ऐसे आप टॉप पॉइंट पे बो सेटिंग बनाएंगे। ये हमने थोड़ी बिगर बनाई है, बाकी आप छोटा भी बना सकते हैं। अब ये सेक्शन देखो, एक यहाँ छूटा है और एक यहाँ पे आगे है। मिडिल पे भी हमने एक सेक्शन छोड़ा था मिडिल फ्लैप के लिए, तो हमने केवल उसी मिडिल फ्लैप को लिया है और उसको भी आप सेम ही जैसे हमने उसको फैलाया, इसको भी आपने फैला देना है। यहाँ पे आप जो मेटल क्लिप आती हैं उसको लगा लें। सो जैसे ये मेटल क्लिप है, इसको आप यहीं पे लगा दें रूट एरिया पे, और इसको स्प्रे करना है आपने, नीट एंड क्लीन करना है। सो ये मेटल क्लिप लगाए आपने पॉइंटेड, बाकी आप इस पर स्प्रे करें, कड़क बनाना है इसको भी। स्प्रे, फिंगर प्रेसिंग, ऐसे फिंगर से प्रेस करना है। स्प्रे किया, फिंगर प्रेस, सूखने दें स्प्रे को। यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा स्प्रे अप्लाई करना होगा आपको। लंबे बाल रहेंगे तो ये छोटे-छोटे बाल उठेंगे नहीं, और नहीं तो आप तुरंत स्प्रे मारें और इनको यहीं पे आपने स्टिक कर देना है लॉन्ग हेयर के साथ। तो ये छोटे-छोटे बाल मुझे दिखाई दे रहे हैं, आप लोगों को मे बी वहाँ पे नहीं दिखाई देंगे। Yes, it's looking nice. So अभी हमने ये दो फ्लैप तैयार करी। अब ये हमारी लास्ट फ्लैप है जिसको आप यू पिन से पलट के लॉक करने वाले हैं। सो ये यू पिन ली हमने, ये मिडिल ऑफ फ्लैप है। यस, लुकिंग नाइस। तो इसको भी आपने पलट देना है। So now it should be clean. ऊपर की तरफ पलटना है। स्प्रे किया हमने, यू पिन ली, टर्न करना है यू पिन को और ठीक यहीं पे लाएंगे सेंटर ऑफ द पॉइंट पे। इसी हॉरिजॉन्टली हमने लगा दी है और ये मिडिल ऑफ पॉइंट का आपने नॉट सेटिंग देनी है। यस, बन गई हमारी बो सेटिंग। और ये जो सेक्शन आ रहा है इसको इस के अंदर अंदर से लेके हुए ब्रेड लूप का आप यूज़ कर सकते हैं, इसको नीचे निकाल लेना है। That's it. सो ये इसका जो एजेस पॉइंट है वो हमने नीचे निकाल दिया और एक ये सेक्शन यहाँ से रिबन टाइप ऑफ यहाँ पे आ गई है। बस ऐसे तो करना है। एंड दिस इज़ द, यहाँ पे आप एक स्प्रेडिंग कर सकते हैं, ऐसे दिखा सकते हैं या आप इसको यहाँ पे ऐसे दिखा सकते हैं if you want to present. चलिए देख लेते हैं, इनको भी प्ले कर लेते हैं। बो सेटिंग यहाँ पे आप इन पे कर्ल्स भी दे सकते हैं, बट फ़िलहाल हमें तो नहीं चाहिए कर्ल्स एंड ऑल, तो उससे हम यहाँ पे स्प्रेडिंग करेंगे। नीचे वाली बॉब पिन दिखनी नहीं चाहिए, मेक श्योर।
सो, यहाँ पे आपको एक पेटल यहाँ पे हम दिखा रहे हैं कुछ इस तरीके से। या इट्स लुकिंग नाइस और इसको कवर कर लेंगे। सो शाइन स्प्रे अप्लाई करेंगे हम, कॉम करें इसको और यहीं पे छोटा सा पतला सा सेक्शन है ये, तो यहीं पे आपने इसको स्प्रेड करना है, स्प्रेड करना है, स्प्रेड करना है। यस, हल्के हाथ से फैलाएं इसको, फैलाएं इसको, यहीं पे चाहिए हमें। या इट्स लुकिंग नाइस। स्प्रे करें, फिक्स करें, नीट एंड क्लीन करें। टॉप मोस्ट सेक्शन है ये, यहीं पे आपने यू पिन की मदद से इसको प्लेस करना है। तो देखो हमने जो नीचे यू पिन लगाई है उन्हीं की मदद से इसको यहाँ ला रहे हैं एंड ठीक इसको बो सेटिंग के नीचे ही आपने लॉक कर देना है। सो यू पिन ली हमने और ठीक बो के नीचे ही लॉक कर दिया। अब ये एजेस पॉइंट है, इनको हम कोने पे ही छुपा देंगे। ये वाले सेक्शन को आप उधर प्लेस कर सकते हैं। देखो ये सेक्शन यहाँ पे एजेस पॉइंट हेयर है, एंड पॉइंट है ये, तो इसको यहीं पे नीचे लाए हम और पेटल के नीचे मर्ज कर दिया। मालूम भी नहीं चलेगा कहाँ गया वो सेक्शन। सो ऐसे आप इनको बनाएंगे एंड एडजस्ट करेंगे। This is the last section, ये हमारा लास्ट सेक्शन है। इसको भी आप प्ले करेंगे, सेम वे सेम टेक्निक। इसको भी आपने यहाँ स्प्रेड करना है। पहले चेक कर लें अच्छा लग रहा है या नहीं। अच्छा लगेगा तो इसको बनाए, नहीं तो नहीं। यस, तो ये वाला पेटल आपने सेट किया। ना ये वाली पेटल को भी आप बनाएंगे, कैसा प्रेजेंट करना चाहते हैं। नो, इस फ्लैप के नीचे चलते हैं हम, छुपा देंगे इसको तो अच्छा लगेगा, होप सो। यस, सो एक फ्लैप वहाँ और एक फ्लैप यहाँ हमने दिखाई। इसको ठीक हमने यूपिन से यहीं दबा दिया है। उस पेटल्स को थोड़ा सा शार्प करेंगे, one and just two and just three. Yes, direction देनी है। Yes, it's looking nice, pretty. और इसको भी हम जस्ट प्लेस करेंगे डाउनवर्ड। पहले इसको हम लॉक कर देते हैं। अंदर स्पंज है, बेस है, तो आराम से ये लॉक हो जाएगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस इसको हमने सेटल कर देना है। ये लास्ट सेक्शन बचा हुआ है, इसको भी आप अंदर ही एडजस्ट करें या यहाँ से आप लाएं। आप इसको इसके बॉर्डर पे भी प्लेस कर सकते हैं। सो चलो इसको यहीं बॉर्डर पे प्लेस कर लेते हैं। देखो कैसे प्लेस कर रहे हैं हम, इसको आप गौर से देखना, मालूम भी नहीं चलेगा, जो कि थर्ड पर्सन देखेंगे। अगर आप किसी को पिक्चर दिखाएंगे तो उसको बिल्कुल भी मालूम नहीं चलेगा कि कैसे इस सेक्शन को प्लेस किया गया है।
तो यहीं पे आपने इसको just border to border line, but make sure ये नीट एंड क्लीन होना चाहिए। सो, यहाँ से आप इस बॉर्डर पे लाएंगे, इसकी एक बॉर्डर लाइन तैयार करी हमने। यस, स्प्रे करें, क्लीन करें और ठीक इस एजेस पॉइंट हेयर को भी हमने यहीं पे दिखा देना है। इनसाइड ये सो ये आपने पेटल्स के अंदर जस्ट आपने एडजस्ट कर दिया उसको, लुकिंग प्रिटी, दैट्स इट। तो ऐसे आप इस पीकॉक ब्रेड को, फेदर, peacock feather braid को आप लोग बनाएंगे। Yes, it's looking pretty, it's looking nice. So ऐसे आपने इसको बनाना है, इट्स लुकिंग प्रिटी। सो ये स्टार्टअप था बैक ऑफ द पॉइंट से, बट, uh, कई बार हम इसको फ्रंट ऑफ पॉइंट से भी बनाते हैं कि स्टार्टअप आपका फ्रंट से रहेगा और बैक पॉइंट पे आप फिनिश करेंगे। डिपेंड करता है कि आप क्या और कैसा बना रहे हैं। सो ये ये यू पिन्स जो है इनको आप यहीं पे इंसर्ट कर दें, अंदर बेस लगा हुआ है। सो इनको आपने जहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट है आप वहीं पे इनसाइड इनको इंसर्ट कर दें, या इनकी जगह पे आप इनविजिबल पिन का भी यूज़ कर सकते हैं। जस्ट इसको भी इनसाइड, इनसाइड यहाँ पे भी आपने लगाया, जहाँ पे भी आपको ज़रूरत है उसको लगा दें। यहाँ से भी inside, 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 that's it. तो ऐसे आप इस peacock feather braid को बनाएंगे। It's looking pretty, it's looking nice. So this is the way basically for making petals braid या peacock braid, peacock feather braid. यहाँ पे भी हम इनको यहीं पे यू पिन्स को इंसाइट कर रहे हैं। आप इनकी जगह पे ज़रूरी नहीं कि इतनी सारी पिन्स आपने लगानी है, आप इनकी जगह पे इनविजिबल पिन्स का भी यूज़ कर सकते हैं। पर जहाँ पे रिक्वायरमेंट है, जहाँ पे आपको हैवी लॉकिंग चाहिए, वहाँ पे ज़रूर लगाए रखें इनको। Yes, it's looking pretty, that's it. तो ऐसे आपने इसको तैयार करना है। अच्छा, पिन्स का ख्याल रखें, ये दिखनी नहीं चाहिए। बॉब पिन थी, हमने थोड़ा सा ऊपर पुशअप किया उसको और कवर कर लिया, दैट्स इट। ये पिनें भी हमने यहीं पे लगा दी हैं, जहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट है हमने बोला आप लगा दें। अंदर बेस है, स्पंज है, आराम से ये उसको पकड़ के रखेंगे।
सो, कुछ इस तरीके से इसका फाइनल आउटकम रिजल्ट आना है। अब एक बात का आपने एक बात का आपने ख्याल रखना है, ये जो कॉर्नर टू कॉर्नर पे जो कॉर्नर टू कॉर्नर ये छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर आते हैं, सबको आपने अंडर द बेस करना है। वैसे तो हमने इसको कॉर्नर टू कॉर्नर भी कवर किया है, फिर भी जो भी आपको लगे कि इनकेस कहीं से आपका बेस दिख रहा है तो आप कॉर्नर टू कॉर्नर भी आपने you pins fine pins लगा देनी है और ये छोटे छोटे हेयर को अंडर द कंट्रोल। बेस है, अंदर स्पंज है, ये काफ़ी सॉलिड है बिकॉज हमने स्पंज लगाया है और एक ही जगह पे ये स्टेबल रहेगा। अगर आप क्लाइंट के हेयर का बैक कॉम करके बनाते हैं इसको, तब ये काफ़ी फ्लेक्सिबल रह सकता है। Yes, it's looking pretty. So okay guys, this is the final result. Yes, it's looking pretty, it's looking nice. So ऐसे आप peacock braid को बनाएंगे। This is the almost final result and ये आपका front variation है जो हमने तैयार किया है। Yes, it's looking nice. यहाँ पे आप कर्ल्स कर सकते हैं, इनको भी हटा दें। सो, हम इस पे थोड़ा सा इयरिंग्स एंड ज्वेलरी पहना लेते हैं, तो then will show you the final result. So you can put some these kind of accessories over here. Yes, it's looking nice, pretty. So ऐसे आप कुछ इस टाइप की एक्सेसरीज इन पे लगा सकते हैं, थोड़ा डिस्टेंस डिस्टेंस में। So one first put here and check is is it the right right placement, and then उसके बाद ही उसको लगाएं। Next from here check करें, yeah it's it will look nice over here. बहुत ज़्यादा भी नहीं because of थोड़ी हैवी भी है। One we can put over here, पहले देखे लगा के, यहाँ अच्छी लगेगी, इस पॉइंट पे अच्छी लगेगी। So one we can put in this point, yes, and one we can put in this area, center of the point.
Yes, it's looking nice. So ऐसे आपने इसमें कुछ इस टाइप की आप हेयर एक्सेसरीज लगा सकते हैं। This is the final outcome result. Yeah, it's looking beautiful, super. So okay guys, this is the final result. Yes, it's looking pretty. So right now I'm just going to show you the final result. Yes, so ऐसे कुछ फ्रंट रहेगा आपका फ्लैप अप टेक्निक के साथ में with the spreading technique lines work. Yeah, it's looking very very pretty. Yes, it's looking beautiful. अच्छी लग रही है ना? Yeah. So this is the final outcome result. Bow setting इसमें एडिशनल है, वो आप बना भी सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं, डिपेंड करता है आपके ऊपर। And this is the final outcome result of this braid. Yeah, it's looking really beautiful. So this is the final result. Hope so आप लोगों को समझ में आया होगा कैसे आपने इस ब्रेड को बनाना है, peacock feather braid को बनाना है। होप सो आप लोगों को स्टाइलिंग समझ में आई होगी, टेक्निक समझ में आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ में और उन सभी लोगों के साथ में जिनको भी हेयर स्टाइलिंग सीखनी है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आइकन बेल जो नोटिफिकेशन बेल होती है उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, इससे कि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और हाँ दोस्तों, अगर आपके कोई कमेंट्स होते हैं, कोई सुझाव होते हैं तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं। आगे आप कौन सी हेयर स्टाइलिंग देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, वो भी आप नीचे मेंशन कर सकते हैं। नहीं तो हमें इंस्टाग्राम पे भी टैग कर सकते हैं आप sunil Kumar hairstylist के नाम से। वहाँ पे भी शॉर्ट वीडियोस हम प्ले करते हैं, वहाँ पे भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। सो ओके दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नई स्टाइलिंग के साथ में। तब तक अपना ध्यान रखें और आप सभी लोगों का प्यार एंड सपोर्ट ऐसे बनाए रखें। Till then see you soon, bye bye.